नमस्कार दोस्तों, मैं हूं ज्योति प्रकाश धादिच और आप देख रहे हैं The Officers. दोस्तों, भारत की पहली महिला fighter squadron leader Avani Chaturvedi अब विदेश में अपना दमखम दिखाने को तैयार हैं। भारत की पहली महिला फाइटर बनने के बाद अवनी चतुर्वेदी देश की करोड़ों महिलाओं के लिए मिसाल बन गई है, जिनकी उड़ान अब पूरी दुनिया देखेगी। दरअसल अवनी जापान की सरजमी पर भारत का नाम रोशन करने के लिए तैयार हैं। जापान में होने वाले हवाई युद्धाभ्यास में अवनी चतुर्वेदी भारतीय दल का हिस्सा होंगी और ये पहली बार होगा जब कोई भारतीय महिला फाइटर पायलट विदेशी जमीन पर अपना रण कौशल दिखाएगी। भारतीय वायुसेना की महिला पायलट अवनी चतुर्वेदी एक नया इतिहास रचने वाली है। विदेश में होने वाले हवाई युद्धाभ्यास में पहली बार भारतीय वायुसेना की महिला पायलट हिस्सा लेंगी। अवनी उन 3 महिलाओं में शामिल है जिन्हें वायुसेना फाइटर पायलट के रूप में चुना गया है। अवनी की इस सफलता की चर्चा हर तरफ हो रही है। उनकी सफलता लाखों युवाओं के लिए प्रेरणादायक है। दोस्तों, आपको बता दें कि 12 जनवरी से 26 जनवरी 2023 के बीच जापान के हयाकुरी एयरबेस के हवाई क्षेत्र में Veer Guardian 2023 के नाम से अभ्यास किया जाएगा। अवनी चतुर्वेदी पहली महिला फाइटर हैं जिन्होंने साल 2018 में अकेले मिग-21 उड़ाया है। दोस्तों, अवनी चतुर्वेदी का जन्म मध्य प्रदेश के सतना जिले के कोठी कंचन गांव में हुआ था। मध्य प्रदेश के शहडोल जिले में शुरुआती पढ़ाई पूरी करने के बाद उन्होंने राजस्थान के वनस्थली विश्वविद्यालय से कंप्यूटर साइंस विषय में इंजीनियरिंग की। उनके पिता मध्य प्रदेश सरकार के जल संसाधन विभाग में इंजीनियर हैं और मां गृहिणी है और उनका भाई नीरव सेना में कैप्टन है। अवनी चतुर्वेदी अपनी बैचमेट भावना कांत और मोहना सिंह के साथ साल 2016 की जुलाई में फ्लाइंग ऑफिसर बनी। 2016 के पहले भारतीय वायुसेना में महिलाओं को फाइटर प्लेन चलाने की अनुमति नहीं थी। अवनी चतुर्वेदी जापान में होने वाली Veer Guardian 2023 युद्धाभ्यास का हिस्सा होंगी। यह हवाई अभ्यास तब हो रहा है जब चीन इंडो पैसिफिक रीजन में अपनी ताकत दिखा रहा है। इस अभ्यास को ही Veer Guardian 2023 का नाम दिया गया है। दोस्तों, आज के वीडियो में फिलहाल इतना ही। ऑफिसर्स और रियल लाइफ हीरो से जुड़ी जानकारी के